हेलो दोस्तों मैं हो इशान और आज हम बात करेंगे बर्मुडा ट्राइंगल की मिस्टरी के बारे में जीहा समुद्रकी एक ऐसी मिस्टरी कि जहाँ पर कोई भी शीप हो या कोई भी प्लेन हो अगर वो वहाँ पर जाता है तो वो गाय भी यानि कि वहां पर जब भी कोई plane या ship जाता है तो उसका compass काम करने बन कर देता है फिर उससे संपक्ख तूड़ जाता है और फिर वो गाय भी हो जाता है उसका ना तो कोई parts मिलता है ना कुछ भी कोई इंसान भी कोई खबर नहीं होती है और वो एक बार वहां पर जाता है फिर कभी भी वहां से वापिस ही नहीं आता है या कोई खबर ही नहीं मिलती है तो आखिर उस जगह की mystery है क्या आखिर ऐसा वहां पर होता क्या है इसके बारे में इस वीडियो में जानेंगे तो सबसे पहले तो हम यह जानते है कि आखिर ये area आया कहा है बर्मुडा ट्राइंगल का area है और वहां पर कोई भी ship जाता है या कोई भी ब्लेंग जाता है तो ये कहा जाता है कि वहां पर जाने के बाद उसका जो कंपस है वो काम करना बंध कर लेता है और फिर वो सब्सक्राश Imm towel जाता है ना को इनसान की खबर ना किसी की की parts मिलता है कुछ भी नहीं पता चलता है इस जगह के बहुत सारे अलग-अलग नाम दिये गए है जैसे कि ग्रेवियार्ड ऑफ अट्लैंटिक, सर्गासो ग्रेवियार्ड, सी ओप डूम, डैविल ट्राइंगल, बर्मुडा ट्राइंगल तो ये बर्मुडा ट्राइंगल अखिर इसका नाम कैसे पड़ा तो दरसल बात है कि 1964 में एक मेगेजिन है, एरिस्ट्रो नाम की, जिसके राइटर, एक राइटर है, विंसेंट एडिसन ने एक आर्टिकल लिखा था और उस आर्टिकल का नाम उन्होंने दिया था, क्या connection कोई बनता है, वो समझने की कोशिश की थी, वो सारे इंसिटर्न का एक conclusion, निकालने की कोशिश की थी, और उस आर्टिकल का नाम था, देडली बर्मुडा ट्राइंगल, तब से इस जग़ को बर्मुडा ट्राइंगल कहा जाता है, इस area के उपर इस बरुबड़ा ट्रायंगल के नाम पर कई फिल्में बनी है, बहुत सारी books लिखी गई है, कई games बनी है, शायर ही किसी ओर topic के उपर इतनी books बनी हो, इतनी films बनी हो, इतनी books लिखी गई हो या फिर game बनी हो तो ये एक फिर इसके बाद तो इसकी conference theory लगातार सुन उने को मिलने लगी अब बरुणा ट्राइंगल से डेलेटर कुछ फेमस इंसिडेंट से बारे में बात करें तो 1945 में युएस नेवी का पांच बॉंबाड विमान का एक रेगुलर मिशन था जिसका नाम फ्लाइट 19 था उसके बारे में बात करें तो दरसल वो फ्लोरीडा से ट मिश्ट की और जाते हैं सब कुछ नॉर्मल था वैदर भी नॉर्मल था और मिशन भी नॉर्मल था लेकिन दो घंटे के बाद जो एक विमान के अंदर टेक्निकल खामी सुरू हो जाती है उसका कमपास काम करना बन कर देता है जब उसके बाद लेक्टरन करनल चार्ट केरोल टेलर ने अपना बैकप कमपास निकाला लेकिन वो भी काम नहीं कर रहा था फिर उन्हों ने दूसरे पाइलट से भी पूछा तो उनका भी सिस्टम यही था उनका भी सिस्टम काम नहीं कर रहा था फिर उन्हों ने एक मैसेज छोड़ा जो कि था इस मेसेज के बाद शाम को साट बजी टेलर ने दूसरा और आखरी एक मेसेज छोड़ा जो की था इस मेसेज के बाद ये पांच विमान फ्लाइट नैंटीन के साथ क्या हुआ कोई पता नहीं उनका प्लेन किस पांच में से कोई प्लेन की कोई खबर नहीं कहा गए क्या हुआ कोई पार्ज तक नहीं मिला उसके बाद उसे ढूणने के लिए सर्च एंड मरीन एरकरफ ने तीरा लोगों का एक और विमान उन्हें ढूणने के लिए भेजा वो भी गायब उसका भी कोई पता नहीं चला यानि कि फ्लाइट 19 के पांच वीमान वह भी बर्मुडा ट्राइंगल के आसपास गए और वहां से गायब हो गए और उन्हें डूणने के लिए जो प्लेन गया जो मरीन एरकरफ गया वह भी गया दूसरी मिस्ट्री के बारे में बात करें जो जो कि 1881 में हुई थी जो कि एक शिप थी जो लंडन से नियुवर्क जा रहे थी उस समय लंडन से नियुवर्क जा रहे थी तो जब वह एलन ऑस्टिन शिप लंडन से नियुवर्क जा रहे थी ति फिर उनको रास्ते में इस बर्मुडा ट्राइंगल के आसपास के एरिया म मिला कोई message नहीं मिला ship थे फिर उन्होंने सोचा कि वो खुद कुछ ship पर जाकर कुछ find out करना चाहेंगे फिर वो वो ship पर गए जब उन्होंने वहाँ पर जाकर देखा तो ship में बहुत सारा सामान था लेकिन कुछ भी अस्त्विस नहीं था यानि कि कोई loot fart या कोई pirates आकर उसे loot गए हो या कोई घटना घटी हो ऐसा कुछ भी नहीं था वहाँ पर वो ship था वो पूरी तरीके से एकदम प्रॉपर था सामान भी जहाँ पर होना चीए साही जगह पर था लेकिन आश्चरे की बात यह है कि उस ship के उपर कोई इंसान ही नही थे फिर उन्होंने यह सोचा कि उनके कुछ कुरू मेंबर है उनको इस ship पर लाया जाए और फिर दोनों ship को लेकर आगे चला जाए फिर उन्होंने वही किया कुछ कुरू मेंबर को उस ship में उतारा और फिर दोनों ship को लेकर वो आगे बढ़े दो दिन बाद तो ठीक रहा ल और फिर जब तुफान शांत हुआ तो फिर एलन ऑस्टिन जो कैप्टन थे उस उन्होंने उस शिप को ढूंडने की कोशिश की आना ने थे और फिर से वो दिखा बहुत दूर दिखा वो दिखा फिर वो उनके पास नजिक गए तो फिर से वही सिच्वेशन की सामान में कोई दस्तबश्ता नहीं थी लेकिन उन्होंने जो क्रू मेंबर वहां पर उनके भेजे थे वो भी गाया थे और फिर उन्होंने दुबार और कुछ क्रू मेंबर को उस शिप में भेजा और फिर विर से वो आगे निकलना शुरू किये और सेम स्टोरी उनके साथ फिर से वी तो यह एलन ऑस्टिन मेश्टरी है कि इस तरीकी की उनके साथ घटना हुई थी जो कि बर्मुडा ट्राइंगल अब यह जो स्टोरी बताई आपको इसमें कितनी सच्चाई है कितनी नहीं है कोई एविडेंस प्रूफ के साथ नहीं कह सकते हैं क्योंकि इसका कोई एविडेंस न को बंट कहिने लगते हैं कि यहांपर एलिएन आते हैं और सारी चीज़ों को गायब कर देते हैं अनिक पास ले जाते हें कुछ लोग यह कहते हैं कि यहां पर बहुत बढ़ा सी मॉंस्टर है जो अपने अंदर सब कुछ समा लेता है, जिसके कारण कुछ भी नहीं मिलता है, गायब रहता है, कुछ लोग समुद्रिय तुफान में इतने उंडे, डीपली कुछ भी चीजे चली जाती है, जिसके कारण उनका कोई अप्शेस या कोई पार्ट नहीं मिलता है, ऐसी अलग अ हो सकता एलेन मिलेंगे या फिर कोई सी मॉंस्टर दीखेगा वगरे वगरे ऐसी एक काल्पनिक बाते बढ़ना शुरू हो जाती है जबकि रियालिस्टिक जो बाती होती है तो थोड़ी बोरिंग होती है और इसी के कारण यह बर्मुना ट्राइंगल है वह प्लेस और नेम इत इससे थोड़ी रियालिस्टिक है तो वह जानता है कि पहली है मेंग्नेटिसम thieory, यह थोड़ी scientific theory है और scientific से नजदीक माने जाती है इसमें यह होता है कि जो कमपास का न ओर्पॉल दिखाता है और जो geographical नोर्पॉल होता है कई जगा पर वो थोड़ा अलग सा दिना है जब कमपास का नॉटपोल अगर आप लेके घुमेंगे तो वो मैगनेटिक नॉटपोल जो कमपास का होता है वो दिखाता है और जो एक्चुल जो जियोग्राफिकल जो आप पिक्चर में देख रहे है वो उसमें थोड़ा सा फर्क आता है और कुछ ऐसी जगह है जहां पर कम मुद्री तोफान के कारण ऐसी काज़ूर्टी होने की प्रॉब्यबिलिटी हो सकती है लेकिन ये भी कोई श्यूर एविडेंस नहीं है या कोई श्यूर थेयरी नहीं है ये लेकिन एक साइंटिक फिक एक थेयरी समझाने की कोशिस की गई दूसरी थेयरी ये है कि USA में जो तूफान आते हैं हरीकेन आते हैं अगर सारे स्टेट के बारे बात करते हैं तो सबसे ज्यादा तूफान और हरीकेन फ्लोरिडा के आसपास आते हैं जो की इस एरिया में पड़ता है यहां पर सबसे ज्यादा तूफान आते हैं तो सबसे ज्यादा तूफान आएंगे तो कोड़े ज्यादा है ज्यादा हो रहा है तो ऐसा लग रहा है कि इस एरिया में और इस तुफान की वज़े से भी हो सकते हैं तो ऐसा नहीं है कि कोई एलियन आ गया या फिर सी मोंसर है बार बार हरीकेन इस जगह पर ज्यादा आ रहा है तो ज्यादा केजुल्टी हो रही है तो मिथेन हाइडरेट का experiment और theory के बारें बात करें तो कुछ समुद्र में ऐसी जगह होती है जिस field के उपर मिथेन हाइडरेट ज्यादा पाये जाते हैं और श्रेलिया की एक scientific experiment में किया और उन्होंने ये पाया कि मिथेन के bubble जो होते हैं और पानी में मिथेन के bubble एक मात्र से ज्यादा हो जाते हैं तो पानी की density कम हो जाती है और जहाज की buoyancy होती है वो maintain नहीं हो बाती है और जिसके कारण जहाज डूब जाता है तो देखिए ये भी एक scientific experiment है और एक theory है ये कोई pure evidence नहीं है कि वहाँ पर जब जहाज जाते है तो वहाँ पर मिथेन की मात्रा पाई जाती है जिसके कारण ऐसा होने से सारे जहाज डूब जाते है ऐसा evidence नहीं है लेकिन ये एक probability बताई चौथी एक theory यानि कि एक burden mirror effect के बारे में बात करें वह थोड़ा scientifically ज्यादा convenient लगता है ज्यादा नजदिक लगता है इस बर्ड मोड़ा का एंगल theory के पास दरसल वह है burden mirror theory यह होती है कि अगर कोई चीज पहले भी exist करती थी आज भी exist करती है इन future में भी exist करेगी लेकिन जब आप उसे notice करते हो तो आपको ज्यादा दिखती है यानि कि आप मान लिजे कि अगर आपने कोई यह से coffee shirt पहना है तो आप बहर जाएंगे अब लोगों को देखेंगे तो कहीं न कहीं इसी color के आजपास है इसी color के ही ज्यादा तरह shirt वाले आपको दिखेंगे या लेकिन आपको लगेगा कि जब मैंने ली है तो अब ही यह भी दिख रहे यह भी दिख रहे तो वह दिखना आपको ज्यादा लगेगा और दूसरी जगह पर भी इस तरीके के incident होती होंगे लेकिन लोगों ने ये सोच लिया कि यहां के आसपास जाओ तो यह ऐसे incident होते हैं और जो दूर दरा incident होते हैं उसको इतना importance नहीं मिला उतना priority नहीं मिला तो क्या होगा कि लोगों को ये लगने लगा कि इस area के आसपास ही कुछ है जिसके कारण इसे incident होते हैं अब 100 में से 5 incident होते हो और सबी लोगों का ध्यान यहाँ पर होगा तो यहीं लगएगा कि इसी area के आसपास होते हैं जबकि दूसरी जगह पर 7-8 incident भी होए होंगे लेकिन इतनी नहीं होगी या ध्यान नहीं होगा तो वो ध्यान में नहीं आता है तो यह केरी थोड़ी रियालिश्टी और नस्दिक अब कुछ चौंका देने वाले facts information के बारे में बार करें तो USA के cost guard ने ये कहा कि the cost guard does not recognize the existence of the so-called bermuda triangle as a geographical area of specific hazard to the ship or a plane यानि कि plane और ship के लिए खत्रा बता जाने वाला area मानने से ही मना कर दिया है दरसल यूएस कोड़ का यह कहना है कि यह area heavily trafficked यानि कि ज्यादा ships आते जाते हैं ज्यादा plane आ ज्यादा है जिसके कारण कही न कहीं अगर casualty अगर ज्यादा होती है accident ज्यादा होते हैं तो comparison दूसरे area के comparison में आपको ऐसा लगेगा कि यहाँ पर ज्यादा हो रहा है दरसल यह heavily trafficked है तो आज एक road है उसके उपर 100 vehicle जा रहे और दूसरा एक road है जिसके उपर और पांच vehicle जा रहे तो 100 वाले में अगर 6 भी accident होते हैं तो भी लोगों को लगे ओ छे हो गया और वहाँ पर पांच में से एक भी नहीं हुआ तो यह traffic ज्यादा है तो ज्यादा होगे ना कम है तो कम होंगे तो US course guard का यह कहना है कि यह area heavily trafficked है और यह ship और plane के लिए खत्रा ब पारे में बात करूँ तो 2013 में WWF ने एक stat निकाला कि world 10 most dangerous bodies of water for shipping का जब stat निकाला गया तो top 10 के अंदर बड़मुड़ा ट्राइंगल नहीं है यानि कि top 10 के अंदर इसका नाम ही नहीं था most dangerous जो water bodies of water है for shipping में इससे ज्यादा dangerous तो कई और जगह पर है कई और जगह है जो इससे भी खत्रे वाली है इससे ज्यादा incident होते है लेकिन जैसे मैंने पहले कहा कि जो हम लोग notice करते है तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर ज्यादा हो रहा है दूसरी जगह पर कम हो रहा है तीसरा फैट वारा करूं को तो Lloyd List Ship Publication जो कि all or world का जो सिफ का data maintain करती है जो कि कि किस एरिये में कहां पर कितनी ships की casualty हुई है और किस एरिया में ज्यादा हुई किस एरिया में कम हुई है कितनी ships की casualty हुई है वो data मेंटेन करने वाली जो साइट से वहां पर भी देखा तो बर्मुडर ट्राइंगल को डेंजरस इरिया नहीं माना गया उससे ज्यादा कैजुर्टी तो कोई किसी और जगह पर भी हुई है तो आप इन तीनों चीजों से और भी आप नेट पर सर्च कर सकते हैं वेरिफाय कर सक है या फिर कोई इल्लुमिनाटी की स्टोरी बना देता है या फिर कोई और फिर आजाती है तो यह एक रियालिटी से परे है आप एसा कह सकते हैं यानि कि अभी तक वहां पर जो भी इंसिडेंट होते हैं वह क्यों हो रहे है किस कारण हो रहे हैं वहां पर क्या है उसका 100% प लगाए तो लाइक, शेर और कॉमेंट जरूर किजेगा